कैसे हैं आप सब लोग and welcome back to your own channel. So दोस्तों आज हम देखेंगे कि अब ट्यूसडे को जब मार्केट ओपन होगी, कल गाइस मार्केट बंद है मंडे को क्योंकि ईद है, तो हम ट्यूसडे को ट्रेड करेंगे, सीधा हमारी मार्केट ट्यूसडे को ही खुलेगी। तो हमें कौन से STOCKS में ट्रेड करना है, निफ्टी bank nifty का क्या सिनेरियो हो सकता है और किस चीज़ों में हमें काम करके चलना है, तो उसके बारे में बात करेंगे। गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं कि फ्राइडे को मार्केट में क्या हुआ। गाइस फ्राइडे को मार्केट पे यूजुअली हुआ ये कि आप लोगों ने भी देखा होगा कि 9 बजे से लेकर 10 बजे तक तो मार्केट पॉजिटिव पे थी, मार्केट हमारे हिसाब से चल रही थी। पर 10 मिनट 10 बजे हमने देख रहा था कि आरबीआई की बाय मंथली की मीटिंग होनी थी और उस पर उन लोगों ने जो आरबीआई का रेट कट करा था वो हमारे लिए एक पॉजिटिव था। उसके बाद जब उन्होंने मोरिटोरियम लगा दिया था कि हम 3 महीने तक एक्सटेंड कर देंगे और जो लोन नहीं दे पा रहे हैं वो लोग के लिए और 3 महीने तक एक्सटेंड कर देंगे, यानी कि पहले वो था कि अप्रैल मा, मार्च तक था, उसके बाद मार्च से भी उन लोगों ने 3 महीने तक और एक्सटेंड कर दिया था। तो वो बैंक के लिए बहुत नेगेटिव साइन हो गया था और वहाँ से हम लोगों ने देखा कि बहुत तेज़ी से निफ्टी bank nifty में और मार्केट में गिरावट देखने को मिली थी। आप देख रहे होंगे कि 10 बजे से ही मार्केट में एक सेल ऑफ आ गया था और उसकी वजह से हमारे कुछ स्टॉप लॉसेस भी हिट हो गए थे। अब गाइस ये जो न्यूज़ बेस्ड एक जो सेल ऑफ आया था उस बेस में हमारे जो पर्टिकुलर जो चार्ट्स के जो टारगेट या स्टॉप लॉसेस होते हैं वो जनरली हिट हो जाते हैं स्टॉप लॉसेस। सो गाइस उस पर हमें वेट नहीं करना चाहिए क्योंकि गाइस आप देख रहे होंगे कि अगर मैं आप लोगों को 3 दिन से मार्केट पर कॉल्स प्रोवाइड करा रहा हूँ तो 3 दिन में 2 बार अच्छी हमारी पोजीशंस गई हैं, हमारे ऑप्शन ट्रेड्स भी बहुत अच्छे गए हैं। बट हमारी मार्केट अगर जब आज हमने जब फ्राइडे को देखा वो न्यूज़ बेस में चली, उसकी वजह से हमारे कुछ स्टॉप लॉसेस हिट हुए। तो गाइज ये तो जनरली होता है, हम हर दिन प्रॉफिट नहीं अर्न कर सकते, हर दिन हमारे मार्केट हमारे हिसाब से नहीं चल सकती है। मन ट्यूसडे को हो सकता है कोई और ऐसी न्यूज़ आ जाए जिसकी वजह से हमारी मार्केट ऊपर चली जाए, जो इतनी सेल ऑफ के बाद भी है। तो कुछ भी सिनेरियो हो सकता है। अगर न्यूज़ बेस्ड आता है तो अगर हमें लगता है कि इस मंडे को या ट्यूसडे को कोई ऐसा न्यूज़ आ सकती है तो उस हिसाब से उस दिन में हम लोग बहुत कॉशियसली ही ट्रेड करते हैं। अब गाइस सबसे पहले हम देखेंगे कि हमारे जो ट्रेड्स थे वो कैसे गए हैं और उसके बाद हम बात करेंगे। तो फ्राइडे को जो हमने ट्रेड्स लिए थे गाइस आप देख सकते हैं कि पीवीआर हमने ट्रेड लिया था, बाय करने की सलाह दी थी, इसका हमारा लॉस या stop loss हिट हो गया था तो इसमें हमें लॉस हुआ था। भारत फोर्ज में भी हमें लॉस हिट हुआ था, हमारा यहाँ पर stop loss हिट हो गया था। जिलेट की बात करें तो यहाँ पर हमें टारगेट हिट हो गए थे तो जिलेट में हमें प्रॉफिट हुआ। एच सी एल टेक्स में हमारा कोई ट्रेड नहीं बना, मैंने बोला था 535 क्या ऊपर बाय करना, एग्जैक्ट 5535 का हाई बनाया था तो यहाँ ट्रेड नहीं बन पाया। अमर राजा बैटरी में भी टारगेट हिट हो गया था तो इसमें भी हमें प्रॉफिट हो गया, तो यानी कि 5 में से एक ट्रेड नहीं ले पाए, 2 में लॉस हुआ, 2 में प्रॉफिट हुआ। कॉनकॉर पे थ्री सेवेंटी की कॉल बाय करने की आप लोगों को सलाह दी थी 8 रुपये पे, 14 रुपये का टारगेट था और 5.5 का था। तो अगर आप लोगों को मैंने बताया था कि अगर ये 370 के ऊपर कॉनकॉर सस्टेन कर जाता है तो ही आप लोगों को बाय करना हो। मैंने आप लोगों को वहां पर बताया था ये कॉशियस ट्रेड होगा, 375 के 370 के ऊपर ही सस्टेन होना इसे ज़रूरी है। हमने क्या देखा था कि जब जैसी मार्केट ओपन हुई तो हमारा जो कॉल ऑप्शन था जो आठ रुपये में ट्रेड कर रहा था वो 9.55 तक गया, उसी टाइम हाई बनाया 915 पे और वहां से तुरंत नीचे आते रहा, नीचे आते रहा और एग्जैक्ट पाँच मिनट के अंदर अंदर ही वो आठ जो हमारा एंट्री प्राइस था उसके भी नीचे चला गया। तो हमें तो इसमें ट्रेड करने का मौका ही नहीं मिल पाया, तो इसमें हम लोग ट्रेड नहीं कर पाए। अब गाइज निफ्टी और bank nifty के जो आप लोगों को लेवल प्रोवाइड कराए थे, हमारे लेवल एग्जैक्ट हमारे लेवल के हिसाब से गए। आप लोगों को जो लेवल्स बताए थे एग्जैक्ट उसी लेवल से गए। जो आप लोगों को रेंज बताई थी इस रेंज के ऊपर जाएगा तो बाय करना है, इस रेंज के नीचे आएगा तो आपको शॉर्ट करना है। एग्जैक्ट निफ्टी bank nifty में उसी सिनेरियो से हुआ। अब क्या हो सकता है गाइस, आप लोगों को पता होगा कि सबसे मुश्किल आइडेंटिफाई ट्रेड्स को करना कब होता है, मंडे के लिए, क्योंकि मंडे के लिए हमारे लिए आइडेंटिफाई करना ट्रेड्स इस मुश्किल क्यों होता है, क्योंकि गाइस उसमें बीच में सैटरडे और संडे पड़ जाता है। बट अब हम लोग ये वाली जो वीडियो बना रहे हैं ये ट्यूसडे के ट्रेड के लिए बना रहे हैं, तो यानी कि तीन दिन का गैप पड़ गया और तीन दिन में पता नहीं कितने यहाँ पर इवेंट्स हुए होंगे या कितनी न्यूज़ आई होगी, तो उस बेसिस पे हमारी ट्यूसडे को मार्केट किस तरीके से ऊपर या नीचे खुलती है वो हमें डिसाइड करना है। तो जो आप लोगों को STOCKS में प्रोवाइड कराने वाला हूँ वो बहुत कॉशियसली से ट्रेड करिएगा। सबसे पहला स्टॉक होगा guys Zee entertainment. Daily chart open ही है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक चैनल के अंदर ट्रेड कर रहा है। चैनल के अंदर ट्रेड करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रेड कैंडल जो एक बहुत स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल आई थी, इसका अगर आप वॉल्यूम देखेंगे तो एग्जैक्ट वॉल्यूम बहुत कम है। ये स्ट्रॉन्ग जो गिरावट आई थी वॉल्यूम बहुत कम था। उसके बाद हम देख रहे थे तीन दिन तक एग्जैक्ट इस रेड बड़ी बिग रेड कैंडल के नीचे अंदर ही ट्रेड कर रहा था, ये इनसाइड कैंडल्स बना रहा था और एग्जैक्ट बॉटम पे बना रहा था। तो हमारा सिनेरियो था कि अगर ये वाले लेवल को ब्रेक करता है नीचे की तरफ तो हम यहाँ पर अपना क्लियरली ZEE ENTERTAINMENT में शॉर्ट बना लेंगे। बट हमने देखा कि एग्जैक्ट वाली ट्रेंड लाइन से एक बहुत स्ट्रॉन्ग अपमूव आई है और आप देख सकते हैं कि ये वाली जो रेड कैंडल है उसके मुकाबले ये वाली जो ग्रीन कैंडल है ये बहुत छोटी बनी है। बट अगर आप वॉल्यूम्स को देखेंगे तो एवरेज वॉल्यूम से बहुत ज़्यादा बड़ा वॉल्यूम बना है यहाँ पे। तो यानी कि हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अगर यहाँ पर ये 170, 163, 164 के ऊपर ये निकलता है तो यहाँ पर एक बाइंग बन सकती है for a target of this level. So यहाँ पर आप देख सकते हैं 163.5 के ऊपर बाय करना है, 167, 170 तक के टारगेट्स हम ZEE ENTERTAINMENT के अंदर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बट गाइस अभी भी आपको कहूँगा अगर आप लोग ट्रेड लेते हैं तो पहली मार्केट को समझा भी करिए, आप ऐसे ही ट्रेड मत लेने बैठ जाया करिए कि मैंने आप लोगों को प्रोवाइड कराया। देखिए अगर मार्केट हमारे हिसाब से नहीं चल रही है तो हमें ट्रेड लेने की ज़रूरत नहीं होगी। नेक्स्ट स्टॉक है गाइज MARUTI सुजुकी। अब गाइज यहाँ पर जो मैंने आप लोगों को पांचों STOCKS दिए हैं तो पांचों मैंने आप लोगों को बाय के लिए दिए हैं। बाय के लिए क्यों दिया वो मैं आप लोगों को आखिरी में बताऊंगा।
यहाँ आप देख सकते हैं डेली चार्ट ओपन है। हमने देखा था सात दिन के अंदर एक बहुत स्ट्रॉन्ग अप मूव आई थी, उसके बाद ये एक रेंज के अंदर चला गया था। ये एक फ्लैग पैटर्न भी डेवलप कर रहा है जिसके अपने हायर रेजिस्टेंस पे है। दूसरी बात हम देख रहे हैं कि ये इस फ्लैग पैटर्न के अंदर ही एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना है जिसका यहाँ पर ब्रेकआउट हो सकता है। सो, अगर इसका ब्रेकआउट कल हमें देखने को मिलता है तो यहाँ से हम बहुत अच्छी रैली एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि फ्लैग पैटर्न का भी ब्रेकआउट होगा और हेड एंड शोल्डर का भी ब्रेकआउट होगा एग्जैक्ट सेम टाइम के अंदर। सो गाइस हमें इस लेवल का ब्रेकआउट होने का वेट करना है, जो कि लेवल आ रहा है 5145 का लेवल आ रहा है, जो कि यहाँ से 10-15 रुपये ऊपर ही हमारे करंट मार्केट प्राइस से। टारगेट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं 5165, 5195 तक के। नेक्स्ट स्टॉक पे आते हैं गाइस, ये है AURO PHARMA। AURO PHARMA भी आप देख सकते हैं एक बुलिश मूवमेंट थी AURO PHARMA के अंदर। बुलिश मूवमेंट के बनने के बाद हमने देखा एक कप एंड हैंडल पैटर्न बना। कप एंड हैंडल पैटर्न बनने के बाद हमने देखा ये इस वाली कैंडल ने एक ब्रेकआउट दिया। अगली कैंडल में जब कल मार्केट को हमने देखा था कि साढ़े चार सौ पॉइंट bank nifty नीचे थी, 65 पॉइंट्स निफ्टी नीचे थी, हमने देखा था, तब भी AURO PHARMA ने एक बहुत अच्छी मूवमेंट दिखाई और वो अपनी प्रीवियस ब्रेकआउट कैंडल के ऊपर जाके बंद हुआ। तो गाइस अभी भी यहाँ पर एक बाय मोमेंटम बनता है तो इसको बाय कर सकते हैं। 732 के ऊपर बाय करेगा, 739, 747 तक के टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है guys HDFC asset management यानी कि HDFC AMC। सबसे पहले आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक हम देख रहे हैं कि बियरिश वेज पैटर्न बना, एक बियरिश वेज पैटर्न है। बियरिश वेज पैटर्न बनने के बाद ये जो आप लो देख रहे हैं एग्जैक्ट ये लो, ये लो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी इसने लो बनाया, यहाँ पर भी लो बनाया, तो ये ट्रिपल बॉटम टाइप सिनेरियो इसने बना रखा है। और अगर हम इसका प्रीवियस रैली देखेंगे तो ये नीचे से ऊपर आ रही है। अगर मैं इसका डेली चार्ट ओपन करता हूँ तो हमें देख रहे हैं कि नीचे से ऊपर जाके इसने एक फॉलिंग वेज पैटर्न बनाया। तो गाइस अगर आप नीचे से यानी कि बुलिश मूवमेंट से एक फॉलिंग वेज पैटर्न देखते हैं तो यानी कि इसका सिनेरियो जो होता है वो जनरली ऊपर की तरफ ही ब्रेकआउट करता है। तो अगर ये गाइस इसके ऊपर ब्रेकआउट करता है तो यहाँ पर हम अपना एक बाय पोजीशन बना सकते हैं। आप देख सकते हैं इस लेवल पे इसने ट्रिपल बॉटम भी बना रखा है, तो शायद ये एक स्ट्रॉन्ग होल्ड कर सकता है। टू फोर फोर टू के ऊपर बाय करना है, टू फोर फोर एट इसका टारगेट होगा, टू फोर सिक्स टू इसका दूसरा टारगेट होगा। नेक्स्ट आते हैं गाइस, इसका है Mahindra and Mahindra. Mahindra and Mahindra में भी एग्जैक्ट सेम पैटर्न बना है। आप देख सकते हैं एक स्ट्रॉन्ग अप मूव आई, स्ट्रॉन्ग अप मूव आने के बाद इसने एक कप एंड हैंडल पैटर्न बनाया और अगर इसका इस अपर लाइन का, अपर रेजिस्टेंस लाइन का ये ब्रेकआउट दे देता है कल intraday में, तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ से इसमें जो मूवमेंट आ सकती है गाइस वो बहुत ज़्यादा अच्छी आ सकती है। इस पैटर्न को गाइस हम फ्लैग एंड पोल पैटर्न कह सकते हैं, पर ये ज़्यादा रिलायबल नहीं होगा। क्यों नहीं होगा गाइस? हमने एक बहुत बुलिश मूवमेंट देखी, बहुत बहुत ज़्यादा बुलिश मूवमेंट देखने के बाद हमने देखा कि जब फ्लैग बनता है तो हम मान के चलते हैं कि ये जो अपर टॉप था उसके नीचे ही यहाँ पर रिट्रेस करना चाहिए, उसके ऊपर जाकर रिट्रेस नहीं करना चाहिए। ये कुछ हमारे बैच, जो हमारे बैच अटेंड करे हुए थे उन लोगों को पता होगा कि ये वाला फ्लैग पैटर्न क्यों ज़्यादा रिलायबल नहीं है। सो गाइस इसके ऊपर अगर ये ब्रेकआउट देता है 430 के आसपास ऊपर ब्रेकआउट देता है तो ही हमें इसमें बाय पोजीशन इनिशिएट करनी है। 434, 438 तक के टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
अब गाइस निफ्टी bank nifty की बात करूं तो गाइस तीन दिन का गैप आ चुका है और निफ्टी में अगर मैं डेली चार्ट पे, वीकली चार्ट पे जाता हूं तो उसने एक हैमर टाइप फॉर्मेशन बनाया, हैमर पैटर्न बनाया। सो गाइस हैमर कैंडल बनाई है तो यानी कि एक वो रिवर्सल कैंडल हो सकती है। अब गाइस अगर मैं डेली चार्ट में बात करूं तो डेली चार्ट में वो वीक लग रहा है और अगर मैं और लोअर टाइम फ्रेम पे आता हूं तो हमें लगता है कि वहां पर सपोर्ट हमें देखने को मिल रहा है। सो गाइस अभी भी आप लोगों को ट्रेड यहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल हो सकता है क्योंकि ये जो एक्सपायरी है, जो ये वीक है वो वीक छोटा भी है और गाइस इसकी मंथली एक्सपायरी भी है मई की, तो हमें बहुत कॉशियसली ही ट्रेड करके चलना पड़ेगा। अब किस तरीके से ट्रेड करना है गाइस मैं आप लोगों को बता देता हूँ। ये लाइन देख रहे हैं आप, ये लाइन यहाँ पर हमें एक सपोर्ट देखने को मिला, second time support, third time and fourth time support देखने को मिला। एग्जैक्ट इस लेवल पे गाइस, ये जो लेवल है इस लेवल पे मैंने आप लोगों को कहा था अगर ये वाला लाइन ब्रेक करती है तो शॉर्ट करके चलेगा for a target of this line और यहाँ पर हमारे टारगेट्स अचीव हो गए। तो उसके बाद दोबारा बाउंस कर दोबारा नीचे आया, यहाँ पर इसने डबल बॉटम टाइप सिनेरियो बनाया और दोबारा ऊपर चला गया। अब ये गाइस इस पर्टिकुलर लाइन को ये अगर ब्रेक कर देता है और ऊपर की तरफ चले जाता है तो हम यहाँ वाले लेवल एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ये जो निफ्टी और bank nifty के आपको टारगेट और स्टॉप लॉसेस हैं और किस लेवल पे बाय और सेल पोजीशन बनानी है वो गाइस आप लोगों को मैं Telegram Channel पे प्रोवाइड करा दूंगा। तो जिन लोगों ने भी Telegram Channel ज्वाइन नहीं करा मेरा तो तुरंत ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ देख सकते हैं फर्स्ट इन्वेस्टमेंट मेरे Telegram Channel का नाम है गाइस। आप वहाँ Telegram Channel पे जाइए, सर्च करिए फर्स्ट इन्वेस्टमेंट, आपको शो कर जाएगा। आपको ब्लू कलर का एक आइकन दिखेगा जो एक फोटो लगी हुई है फर्स्ट इन्वेस्टमेंट के, अराउंड 2400 सब्सक्राइबर्स भी इसमें है, तो आप लोगों को आसानी से पता चल जाएगा। ठीक है गाइस, Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए अगर आप निफ्टी bank nifty में ट्रेड करते हैं और अगर आप लोगों को जानना होगा। और एक और रीज़न आपका ये है कि मैं इस वीडियो में आप लोगों को गाइस ऑप्शन ट्रेड बाय करने की सलाह नहीं दूंगा। क्योंकि नहीं दूंगा क्योंकि हमें पता नहीं मंडे को किस तरीके से मार्केट ओपन होगी। तो एग्जैक्ट मंडे के बीच में, मतलब ट्यूसडे के बीच में जब लाइव मार्केट चल रही होगी और अगर हमें कुछ बढ़िया सिनेरियो दिखता है तो लाइव मार्केट पे ही मैं आप लोगों को एक ऑप्शन ट्रेड बाय करने की सलाह दे दूंगा, वो भी अपने Telegram Channel के अंदर। तो गाइस अगर आप ऑप्शन ट्रेड चाहते भी हैं तो भी आप मेरे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। कोई डाउट आता है Telegram Channel को ज्वाइन करने के लिए तो कमेंट सेक्शन में मेरे से ज़रूर पूछेगा। गाइस एक इंपॉर्टेंट बात और, मैं एक वीडियो, दो वीडियोस अपलोड कर चुका हूँ। एक वीडियो अपलोड कर चुका हूँ इंडिगो एयरलाइंस के ऊपर जो एक स्टॉक है, अगर उस वीडियो को आप देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन के नीचे वो वीडियो दिख जाएगा, या फिर यहाँ पर आपको आई आइकन दिख रहा है, आई आइकन वीडियो खत्म होने के बाद ही इस आइकन को क्लिक करके वो वीडियो को देख लीजिएगा। या फिर यहाँ पर बहुत सा लोगों के मेरे पास क्वेश्चंस आते थे कि गाइस मैं आप लोगों की Paid Service लेना चाहता हूँ सर, या फिर मैं आपके Telegram Channel को ज्वाइन करना चाहता हूँ, या फिर मैं आपके कोर्स को ज्वाइन करना चाहता हूँ। तो गाइस ये तीनों क्वेश्चन का जवाब मैंने एक वीडियो फॉर्मेट के थ्रू यूट्यूब पे अपलोड कर दिया है। तो वो अगर आपको ये तीनों क्वेश्चन का आंसर जानना है कि टेलीग्राम कैसे ज्वाइन करना है, मेरी Paid Service कैसे लेनी है, या मेरे कोर्स को आप कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, तो वो वीडियो भी देखिएगा। इस वीडियो के एंड में ही आपको यहाँ पर वो शो कर जाएगा, जाके ज़रूर देखिएगा और मुझे बताइएगा।
गाइस ये bank nifty का चार्ट है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस लेवल पे, ये यहाँ पर इस लेवल पे मैंने आप लोगों को बोला था कि अगर इस लाइन के ऊपर जाता है तो बाय करिएगा, ये हमारे टारगेट होगा, इस लाइन के नीचे जाएगा तो ये हमारा टारगेट होगा। तो एग्जैक्ट उसी तरीके से हमारे टारगेट्स मेंटेन हुए। अब हमने देखा कि दोबारा नीचे आया, स्ट्रेट स्ट्रेट डाउन मूव आई है, उसके बाद हम देख रहे हैं एक रेंज के अंदर चले गए। सो गाइस ये अभी भी एक बियरिश फ्लैग पैटर्न बना रहा है। अगर ये इस लेवल, इस लाइन के नीचे चले जाता है तो गाइज यहाँ पर बहुत ज़्यादा शॉर्ट आ सकती है और यहाँ पर हम 16,500 तक के लेवल्स भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बट अगर ये इस ब्लू वाली लाइन के ऊपर चले जाता है तो हम कह सकते हैं जो ये वीक मंथली एक्सपायरी होने वाली है तो ये शायद पॉजिटिव में हो सकती है और यहाँ पर हम थोड़ी सी एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं कि ये 18,000 के आसपास ये अपनी क्लोजिंग दे सकता है। बट उसके लिए इस bank nifty को अपने 17,500 के लेवल के ऊपर क्लोजिंग देनी पड़ेगी। ठीक है गाइज, ये सारे लेवल्स आप लोगों को Telegram Channel पर प्रोवाइड हो जाएंगे, तो ज्वाइन नहीं हुए हैं तो अभी ज्वाइन जाके हो सकते हैं। इसी के साथ वीडियो को मैं एंड करता हूँ। कोई ऑप्शन ट्रेड नहीं है, आपको लाइव मार्केट पे मैं Telegram Channel पे एक ऑप्शन ट्रेड प्रोवाइड करा दूंगा और शायद मैं आपको जनरली 2-3 भी प्रोवाइड करा सकता हूँ, तो अपने Telegram Channel को मेंटेन करके रखिएगा ज़रूर। गाइज यहाँ पर आप देख रहे हैं, आपको यहाँ पर वीडियो शो कर रही है, ये पहली वीडियो जो है यहाँ पर मेरे तीनों क्वेश्चंस के आंसर है, कैसे Paid Service को ज्वाइन करना है, कैसे Telegram Channel को ज्वाइन करना है, कैसे कोर्स को ज्वाइन करना है। और गाइज ये वाली जो वीडियो है, इस वीडियो में आप इंडिगो शेयर जो एक स्विंग ट्रेड मैंने आप लोगों के लिए चुन के लाया हूँ, तो आप इस इंडिगो शेयर को भी देख सकते हैं और ये आपको मिनिमम मुझे लगता है 10 से 15% के टारगेट 1 से 2 महीने के अंदर दे सकती है, तो इस वीडियो को भी मिस मत करिएगा। सो गाइस अगली वीडियो के साथ मैं आप लोगों के साथ मिलूंगा। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा गाइस। इस वीडियो का एम रखते हैं 2000 लाइक्स। अगर इस वीडियो में 2000 लाइक्स आ जाते हैं तो गाइस उसी टाइम मैं आप लोगों के लिए ये सीरीज़ को कंटिन्यू रखूंगा और ये सीरीज़ के साथ मैं बने रहूंगा। सो गाइस 2000 एम वीडियो लाइक्स का एम रखते हैं। जितने लोग अभी तक ये वीडियोस को देख रहे हैं उन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं करा, पहली बार ज्वाइन हुए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करेगा। ऐसी वीडियोस आप लोगों के लिए और मेंटेन मैं करके लाते रहूँगा। सो मैं shivansh bhasin आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो पे। Signing off.